देखें अब जड़ा आते बरनौली साप के बारे में बात करते हैं बरनौली ने कहा कि वे इने लिक्वेट आइडियल लिक्वेट इस फ्लोइट इस फ्लोइड इन इस पॉइंट और फिर्स पाथ तोटल एनर्जी पर यूनिट वॉलूम रिमेंस कंजर्प यहां प्लस हाफ रोवी स्कॉआर प्लस रोज य। यजी कॉलो कॉंस्टेंट अब यहां दो समझेगा एक नोट लिख लिजेगा चाहे चाहए इस पर सल के लिखेंगा इसस SAl cases, especial cases, देखें पहला equation यह है, पहले तो आप यह करिए कि इस वाले equation को ρो जी से डिवाइड कर दो, divided equation 1 by ρो ग, dividing equation 1 by ρो ग, rho बोले तो density of the liquid और g बोले तो acceleration due to gravity, तो यह चीज किसी भी liquid के लिए constant है, भाई, रो किसी भी liquid के लिए constant होता है, और g अलिडी constant है, तो यह क्या बन जाएगा, पी अपान रोजी, प्लस तब इसको रोजी से डिवाइट करोगे, तो आएगा v square अपान 2g, प्लस यहाँ पर हो जाएगा h, अब दोको इधर constant portion आ रहा है, अब constant को किसी constant से डिवाइट करोगे, तो again you get a constant value, constant, तो आपने क्या देखा, यहाँ पर here, जो पी अपान रोजी है, इसका एक नाम है pressure head, क्या कहते हैं इसको, pressure head, और v square अपान 2g, को हम कहते हैं velocity head, velocity head, और जो h यहाँ पर होता है, वो होता है, gravitational head, head, तो आपने एक theorem और देख ली, अगर यहाँ पर देखें इसी जीजी को, तो pressure head, plus velocity head, plus gravitational head, is equal to constant, तो हमने क्या देखा, कि when any ideal liquid flows in a streamlined motion, then at every point of its path, the total head remains constant, या the sum of the pressure head, velocity head, and gravitational head is constant, यह हम कह सकते हैं, ठीक है, दूसरी बात, सौन जागी बात, दूसरी बात देखिए, कह रहें, अगर जो pipe आप use कर रहे हो, यह horizontal pipe है तो, if the pipe is horizontal, दूसरा case यह है, special case में, if pipe is horizontal, pipe is horizontal, आप ध्यान से बर्डॉली theorem के diagram को देखे, उसमें height अलग-अलगर में लिखी थी, तो जब pipe horizontal लिख रहे हो, तो यहाँ पर h1 is equal to h2 हो जाएगा, तो यह दोनों तरफ जो theorem अपनिक रहे थे, यहाँ कि P100, यहाँ क्या बन जाएगा, P1 प्लस half rho v1 square प्लस rho g h1 था यहाँ, यहाँ है P2 प्लस half rho v2 square प्लस rho g h2 था, यह भी h1 हो जाएगा, तो अगर ध्यान से देखें, तो हम कह सकते हैं कि rho g h1, rho g h1, इंका चले गए रोजी के घर, रोजी के घर चले गए, तो यहाँ क्या आगया, यहाँ प्लस half rho v1 square is equal to P2 प्लस half rho v2 square, तो जड़ा देखें ध्यान से, एक प्लेस पर P1 प्लस यह है, एक पर यह है, दोनों value same है, इसका होता है, यहाँ आप कह सकते हैं, P plus half rho v2 is equal to constant, किसी भी horizontal pipe में, अगर कोई ideal liquid flow हो रहा है, तो this sum remains constant, P plus half rho v2 is equal to constant, इसका मतलब पहले समझ ले, तेकि यहाँ पर कौण से चीज़ जो place to place change हो रही है, और pressure, लेकिन यह कहरें कि पूरा sum constant है, इसका मतलब है कि एक चीज बढ़ेगी, तो दूसरी चीज़ को कम होना पड़ेगा, पी into v की बात नहीं करेंगे, pressure और volume में एक चीज़, अगर दो चीज़ प्लस की गई है तो एक बढ़ेगा, तो दूसरी चीज़ कम होना पड़ेगा, भाई अगर v बढ़ता है तो यह वाला portion बढ़ रहा है तो इसको कम होना पड़ेगा, अगर पी बढ़ता है तो इसको कम होना पड़ेगा, ultimately दोनों का sum जो है constant लाना है, यही तो मतलब हुआ जागर के, अब जुरा समझेगा, जहाँ pressure जादा होता है, जहाँ velocity जादा होती वहाँ pressure काम होता है, जैसे पंका चलता है, अब पंका तो छत का चल रहा है, तो नियमता हवा नीचे की तरफ आनी चाहिए, लेकिन आप देख रहे हो, जो आपके बुक का पेज है वो उपर उड़ता है, तो आपने क्या देखा कोई वराश्ची ज्यादा है तो pressure कम होगा, हवा चल रही है, पंके की पंके की हवा बहुत तेज चल रही है, उपर नीचे आ रही है तो नियमता पेज जो बुक का है नीचे दबना चाहिए, लेकिन नीचे नीचे दबता उपर उड़ता है, क्यों, क्योंकि उपर जो पेज के उपर हवा की स्पीड है ज्यादा, तो pressure है कम, और नीचे पेज के pressure है ज्यादा प्रसर क्या करेगा, जो पेज को उपर क्यों उठा देगा, ठीक है, अब कुछ इसके application, जैसे आंधी में ज जिसके आपड़ी होते हैं, उड़ जाती कभी-कभी, क्यों, क्योंकि टीन के उपर, speed flow of air ज्यादा होती है, टीन के नीचे flow of air कम होती है, velocity कम होती है, तो उपर pressure कम हो गया, नीचे pressure ज्यादा हो गया, तो ज्यादा pressure ने क्या-क्या, टीन को उखाड दिया, उसी प्रकार से ज जाने पर लोगों को प्रेटी फॉर्म में किनारे जाने से रोका जाता है। क्यों यहां पर कौन सा लोगता है। कि आप कहेंगे। विज्स्टी …"ऊटी आफ टेञिए समोर और तो वहां पर प्रिसर क्या होता है, कम होता ही। जहां हम खड़े होते हैं वहां ब्लास्ट्री आफ एर कम है तो वहां प्रसर ज्यादा होता है तो हमारी बॉड़ी क्या होती ज्यादा प्रसर से कम प्रसर की और ऐसे धका लगता है कि इसलिए गिरने की संभावना होती है ठीक है तो बर्णवली थ्रम के कुछ application है लिखे application based on application based on बर्णवली थ्रम application based on बर्णवली थ्रम यानि application आप बर्णवली थ्रम कह सकते हैं अब application based on इसलिए कि बर्णवली थ्रम कोई इंस्ट्रुमेंट तो है नहीं तो उसका principle यूज़ कर रहे है इसलिए based on कहा गया है application based on बर्णवली थ्रम सबसे पहले नंबर वन लिखे है वैंचुरी मीटर नंबर वन है वैंचुरी मीटर वैंचुरी मीटर वैंचुरी मीटर होता क्या है ये एक device होती है based on the principle of बर्णवली थ्रम लिखे वैंचुरी मीटर is a device वैंचुरी मीटर is a device based on बर्णवली स्थ्रम by which by which we can know the rate of flow of water in a tube the rate of flow of water in a tube किसी tube में rate of flow of water, rate of flow of water मतलब speed नहीं rate of flow of water मतलब होता है कि per second कितना volume water उसमें flow हो रहा है अब जरा समझिएगा जैसे हमको पानी चाहिए ठीक है देखिए अब हमें आपसे पानी खरीदना है ठीक है आपने टेंकर से हमको पानी देना सुरू किया जरा समझिएगा तो हम इस पाइप को लगाते हैं पले कैसे काम करती इसके बारे में बात कर लेते हैं देखो जाद ध्यान से इसमें अभी बनाइए का नहीं इसमें होता क्या है कि एक पाइप होती है अभी बनाइए का नहीं पीछ में कुछ पतली होती है ठीक है यह xy एक pipe है ठीक है और यहाँ अब तेखे अगर pipe आपको दे दे तो आप इसके अंदर का radius diameter निकाल सकते है ना और इसमें करते क्या यहाँ पर एक vertical pipe लगा देते है यहाँ पर एक vertical pipe लगा दिया और यहाँ पर छेद किया यहाँ पर एक vertical pipe लगा दिया इस इस बीच वाले portion का नाम मैंने रिखिया jet ठीक है अब यहाँ पर liquid flow रहा है ऐसे कैसे हम calculate करेंगे तो इसमें क्या होता है कि यह वाला part इसका हमने पतला कर दिया अब जरा समझेगा इस diagram को clear समझेगा इस वाला यहाँ का area of cross section इसका area of cross section मैंने A1 माल लिया क्या माल लिया A1 और यहाँ pressure माल लिया हमने P1 और यहाँ velocity हमने माल लिया V1 यहाँ पर area of cross section हमने A2 माल लिया pressure P2 माल लिया और velocity of flow V2 माल लिया जरा समझेगा यहाँ पर area A1 है area ज्यादा दिखाई हमने है यहाँ area कम है pressure कहाँ ज्यादा होगा यहाँ और यहाँ velocity कहाँ ज्यादा है यानि Z portion पे velocity ज्यादा होगी तो pressure कहाँ भी ज्यादा होगा जहाँ velocity ज्यादा वहाँ pressure कम यहाँ pressure कम है यहाँ pressure ज्यादा है जब pressure ज्यादा होता है तो liquid किदर भागने की कोशिश करता है अपने pressure को कम करने की कोशिश करता है यह liquid यहाँ चड़ जाएगा इस pipe में यह यहां पाइप में चड़ जाएगा लेकिन दोनों की हाइट में कम यहां प्रिसर जादा चड़ेगा यहां प्रिसर कम चड़ेगा तो यह यहां पर liquid इतना चड़ गया उपर और यहां liquid यहां इतना चड़ा तो दोनों की height में difference है कि नहीं है क्यों difference है because आप दा pressure difference यही मैं pressure difference निकाले जा रहा हूँ ठीक है तो यहां पर हम बात करेंगे Bernoulli's theorem because this pipe is horizontal तो Bernoulli's theorem लगाएंगे for the horizontal pipe ठीक है तो by Bernoulli's theorem जो बात करेंगे by Bernoulli's theorem हाँ बना लिजिए अब जरा समझेगा जब Bernoulli's theorem लगाएंगे तो देखें यहां pressure क्या है P1 प्लस हाफ रोप वीटू स्क्वार और रोजी रोजी है तो लिखेंगे नहीं हम तो दोनों की pipe horizontal दोनों जगह है इसलिए एच तो हड़ जाएगा इसी इकवल टू प्लस हाफ रोप वीटू स्क्वार अब देखो पीवन की वेलू ज्यादा है इसलिए liquid जहला चुना था तो P2 को इसलिए ट्रांस्वर कर दो तो आएगा P1 माइनस P2 इस इकवल टू हाफ रोप यह आएगा V2 स्क्वार माइनस V1 स्क्वार अगे अगर प्रेसर यहाँ P1 यहाँ P2 है दोनों के difference की वज़े से जो liquid राइस हुआ है वह h है तो actually में pressure difference कितना है h रोजी यह h रोजी ज्यादा है यानि कि इसको हम लिसकते है h रोजी h रोजी लिसकते हैं ना यहां से हम क्या करेंगे half row यहां से v1 square common लेते हैं अब आप कहेंगे क्यों लेते हैं मैं वह बात में बात करूँगा हम v1 square common लेते हैं तो यहां क्या बचेगा v2 square upon v1 square minus 1 डाइग्राम रब कर सकते हैं हम यह डाइग्राम को ध्यान रखेगा क्या बताया गया है देखिए अब principle of continuity क्या कहती है एक तुई देखिए कोई भी formula हम जो बना के लाएंगे अगर किसी instrument से major करना है तो formula ऐसे term में होना चाहिए जिससे हम instrument के help से उसको नाप सके ठीके तो by principle of continuity of continuity a1 v1 is equal to a2 v2 तो यहां हमको v2 upon v1 चाहिए तो v1 लिखा नहीं है यह a2 v2 upon v1 तो यहां से v2 upon v1 की value क्या होगी a1 upon a2 यह equation number 1 हो गया तो लिखेंगे so by equation 1 one equation में आपको क्या मिलेगा देखे एच रो अचा रो तो कड़ गया ना रो को हम काट सकते हैं तो यहां आएगा hg is equal to यहां आएगा half v1 square और यह आगया आपका a1 square upon a2 square minus 1 हम actually यहां v1 के नों निकालने जा रहें तो देखें यह आएगा hg is equal to half v1 square आपका a1 square minus a2 square upon a2 square तो यहां से हमको v1 निकालना है देखो ध्यान से तेखें जो हम v1 square निकालेंगे तो इसको जब शिफ्ट करेंगे तो यहां से v1 square की value क्या आएगी तो आएगा आपका 2 hg a2 square upon a1 square minus a2 square तो यहां से v1 की value क्या आएगी a2 बाहर हो गया अंडरूट 2 gh upon a1 square minus a2 square यह v1 निकल के आया नोट करिए हमको rate of flow चाहिए मतलब volume of the liquid flowing per second तो जब निकालेंगे volume of liquid flowing per second तो volume को माल लेते क्यों लिख देते हैं चुकि विलास्टी यहां वी है confusion नहूँ तो बताए किसी pipe का अगर area आपको मालूम है और pipe में velocity of flow liquid की मालूम है तो volume का formula क्या होता है यानि area बोले तो a1 velocity बोले तो v1 तो जब हम यहां रखेंगे v1 की value तो क्या हैगा यह a1 a2 under root 2gh upon a1 square minus a2 square तो this is the value this is the volume of liquid flowing per second आपको जो इंस्ट्रूमेंट दिया गया था हम उसके दोनों end के radius निकाल सकते थे भाई हम चाहे वेंडियर के लिपर्स का इस्तिमाल के चाहे इससे यूज़ करें ठीक है उसको देख करके हम flow जो दो pipe लगाये थे हमने न x और z बे उसकी height भी निकाल सकते थे water कितना उपर जा रहा है ठीक है तो उस instrument से हम यह निकाल सकते है कि per second कितना liquid जा रहा है meter cube ठीक है अब आपको पानी चाहिए हमने क्या क्या tanker की जो pipe थी ना उसको इस instrument के x end में लगा दी और y end से हमने liquid को flow कराया यहाँ पर density आप liquid कहीं नहीं आया है हमने उसका h measure कर लिया उससे जो water flow रहा था उससे h measure कर लिया हमने ठीक है तो हम यह measure करने में जो है able है कि पर second कितना volume water जा रहा है अब हमने आपको एक घंटे तक water supply दी तो हम यह मालूम कर लेंगे कि आपको कितना cubic meter हमने water दिया तो इस प्रकार से वेंचुरी meter से हम यह निकाल सकते हैं ठीक है कुछ चीजें और है जो कि theoretical है mathematical नहीं समझने की कोशिच करिएगा देखिए ध्यान से दूसरा है आपका shape of the wings of aeroplane aeroplane के wings के shape कैसे होते हैं shape of the wings of aeroplane देखिए aeroplane में क्या होता है कि wings का shape होता है मतलब होता सीधा है कि तेड़ा हो सकता है उसमें electronic तो हम देखे ध्यान से इसको मैंने इसे तेड़ा कर लिया अब माले aeroplane उड़ रहा है इसको हमने तेड़ा किया ऐसे अब जैसे आगे बढ़ेगा हवा को इधर से इधर जाना है इधर से इधर जाना है इस wings को touch करते हुए चुकि ऐसे तेड़ा है तो यह वाला रास्ता और यह वाला रास्ता ज्यादा है ये रास्ता कम है ये रास्ता ज्यादा है और दोनो तरफ की एर को एक साथ पहुँचना है तो चुकि उपर वाली एर को ज्यादा रास्ता ते करना है नीचे वाली एर को कम रास्ता ते करना है और अब जिसको ज़्यादा रास्ता तैय करना है और सेम टाइम पे पहुचना है तो क्या करना पड़ेगा उसको उसको अपनी विलास्टी बढ़ानी पड़ेगी तो उपर वाली एर की विलास्टी ज़्यादा हो जाती है नीचे वाली की कम हो जाती है अब उपर विलास्टी ज्यादा है तो प्रसर कम हो जाएगा नीचे का प्रसर ज्यादा हो जाएगा तो ज्यादा प्रसर क्या करेगा इसको उठा के कब प्रसर की और धक्का मार देगा और एरोप्लेन उड़ जाएगा ठीक है तो यह logic होता है aeroplane के wings का ठीक है एक आता है atomizer atomizer होता है इसको नाम से बड़ा भेंकर लग रहा होगा लेकि भेंकर नाम से लग रहा है जैसे spray करते हैं इसे चिक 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 करते हैं इस पर करना होता कहीं पर मच्छर मार के लिए तो ऐसे बरा होता है उसमें होता क्या है देखे ये आपने क्या-kya यह अपर liquid भर रखा है मच्छर मार वाला थीख है वो तो कौब, मच्चर के लिए कोई संस्था नहीं बनी होता नहीं, इसे charity होती है, 손त्रा के, कई मच्छर बचाओ अला संस्था बने जाए, मच्छों को नहीं मारने देंगे, मच्छर मारने से मच्छर खत्या होती है, यहाँ पर हमने मच्छर मारने वाला और हमने क्या किया है यहां से इसका एक नोजल बनागर करके एक इसफ्रेस्ड लगा लिए ऐसे अच्छा तो नहीं बनाओं une यहां नोजल मना दिया है एक खोछा नोजल बना ठीक है अब इससे इसको आगे पिछ्छे आप बना तुर मैं और हैं इससे लगना अच्छा हाँ होली पे जो होली खले रगवीरा वदमा होली खले रगवीरा वही हो रगवीरा है होली खेल रहा है अब देखो इस से आपने इसको बड़ी तेज़ दक्का मारना है ना तो यहाँ दो कांसेप्ट से ये काम करता है दो कांसेप्ट यहाँ पर रहे हैं एक तो pressure का concept है एक बर्णवली का concept है ठीक है देखे दो चीजे हैं अगर आप यहाँ पर बड़ी तेजी से ऐसे इसको आगे पिछकारी मारते हो तो होता क्या यहाँ velocity of air ज्यादा हो जाती है और नीचे velocity तो zero है अब velocity ज्यादा हो जाती है तो pressure वहाँ पर कम हो जाता है अब यह यहाँ pressure कम है यहाँ pressure ज्यादा है तो ज्यादा pressure से कम pressure की और water जो होगा liquid होगा वो धक्का मार करके उपर जड़ जाएगा और यहाँ से आराम से उसकी फवारे निकलने शुरू हो जाएंगे एक यह तरीके से आप समझ सकते हैं इसको दूसा तरीका यह है कि जिसमें इस pipe को आप पीछे खीशते हैं जैसे injection भरने के लिए खीशते हैं तो उस सुमें वहाँ पर vacuum create हो जाता है और आपने air उससे चूसली पूरी और vacuum create होने की वज़े से क्या होता है कि vacuum create है तो नीचे से वो liquid जो है उपर जाके उस place को भर देता है आप चुकि भरा हुआ है हम कहीं अच कि यह भी पढ़ लेंगे filter pump ज्यादा वह दिबाग लगा रहें अचा ब्लोइंग ब्लोइंग आफ टिन रूफ इन डविंड स्टॉम जब आंधी तुफान आती है तो किस प्रकार से बड़ी बड़ी टीने उड़ जाती बता चुका हूं मैं कि आंधी आने से क्या होता है कि टीन के उपर का पार्ट जो होता है वह वहां वेलास्ट्री आफ विंड बहुत ज्यादा होती है नीचे कम होती है हमारे हमारे के सुडेंट है उसके हस्बैंट के साथ ऐसा हुआ कि उसकी खुद की इसकी फैक्टरी थी वह स्टील वाली पाई बनाने कि यही चदर और उसकी डारेक्ट आके उसके उपर गिर गई अब प्राब्लम है कि वह तो गिरी प्लस एक डेड़ कॉंटल के उसमें पिलर थे जिसमें वह टाइट थी अब वह उठ नहीं पाया बाई चांस उसका देहान थो गया था एक होता है पिंग पॉंग बाल प्लेश्ट अन्दा वाटर फ यहां पर यहां पर वाटर का फ्लो जादा है वहां प्रिसर कम है और अगल प्रिसर ज्यादा है तो इसके उपर अगर मैं छोटी से बाल लग देता हूं तो actually हो क्या रहा है यहाँ पर यह जो water है यह उसको धक्का तो मार रहा है धक्का मार रहा है बाहर फेकने के लिए ठीक है लेकिन हो क्या रहा है कि बाहर pressure है ज्यादा तो ज्यादा pressure इसको धक्का मार रहा है कम pressure की और और जहां पर यह dance कर रहा है यहाँ प्रिसर है कम तो यह इसी वाटर के ऊपर ऐसे जो है वह तैरा करती है तब डांस किया करती है यह घर में भी काप कर सकते हो घर में प्रेटिकल कर सकते हो कोई पाई-पाप पतला सा लगा दीजिएगा पतला सा और पतली सी धार उसमें उपर निकले सर्थ एक हो उसमें एयर ना ले फख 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 इसे नहीं हावाज होती ही ऐसे नहों पानी सीधे निकले और हलका से बॉल रख दो के तो उसकी उपर रुका रहेगा हो अगल बगल से हवा न लगे उसमें ठीक है इसके बाद आता है मैगनस एफेक्ट देखें मैगनस एफेक्ट क्या होता है मैगनस एफेक्ट देखें ने खतम हो जाता है शर्त यह ना कि हम सामने वाले को देखे कि उस समयारा नहीं आ रहा है हमें पढ़ाने से मतलब है पढ़ा दिया हमने ठीक है अब अगर हर चीज एक्स्पेड करोगे तो हर चीज के एक स्पीड होती है किस स्पीड से आप पढ़ा सकते हो देखें मैगनस एफेक्ट क्या होता है आपने देखा होका कि खिलाडी कुछ जो बॉल को स्विंग कराते है तो अगर हम उनसे कहें स्विंग किस फिजिक्स के कांसेट से हो रही है तो 90% खिलाडी नहीं बता पाएंगी वो कहते हैं कि हम ऐसे गोल घुमा देते हैं वाल स्विंग हो जाती है तो वो यह नहीं जानते हैं मैगनस एफेक्ट क्या होता है और हम यह लिजाते हैं स्विंग कराई कैसे जाती है तो हम स्विंग करा नहीं सकते हैं और वो स्विंग कैसे और ही बता नहीं सकते हैं, तो दोनों भी यह अंतर है, ठीक है, जैसे हम बताते हैं, ट्रांसफार्वर काम कैसे करता हैं, और वो बना सकते हैं, यह नहीं बता सकते हैं, काम कैसे करता है, जो बनाते हैं, मैं इंजीनर की बात नहीं कर रहा हूं, जो कि भा सब काम करना चाहिए ने इंजिणरी होते हैं वह लेकिन मैंको निए जो हमको इंजिर्श करा ऑई जाती है जो यह सब हमको काम जब ट्रांस्फार्वर्वरग करें तो हम करेंगेarna काम इस मैंगनेस में खिलारी की बात कर रहा हू दो होता क्या है खिलाडी क्या करता है बॉल को घुमा देता है तो ज़रा बॉल कैसे घुमती देखिए देखे वही हम बता रहें देखो बॉल जब घुम रही है तो उपर का पोर्शन यू विलास्टी से ऐसे जा रहा है और नीचे का पोर्शन यू विलास्टी से ऐसे जा रहा है, ऐसे तो यह गुम के ऐसे आती है, अब देखो यहां पर एक्षन क्या होता है, उपर का पोर्शन यू विलास्टी से इधर जा रहा है और नीचे का यू पोर्शन से ऐसे गुम रहा है, तो जब बॉल आगे बढ़ तो जहां जहां बॉल पहुंचती है वहां वहां की एयर क्या होती है वहां की एयर पीछे जाएगी ना एयर जहां पर बॉल पहुंचेगी वहां की एयर को हटाएगी तो ये वाली air आगे वाली पीछे जाएगी तो इधर जाएगी ऐसे v velocity से और इधर जाएगी ऐसे v velocity से अगर उपर देखें तो ball की velocity का direction और air की velocity का direction अपोजिट है तो यहाँ पर velocity हो गई u minus v और नीचे देखें दोलों के direction सेम है तो u plus v तो होई रहा है कि नीचे जो ball के नीचे velocity ज़्यादा हो जाती है और उपर velocity कम हो जाती है जहाँ velocity ज़्यादा होती वहाँ pressure कम होता है तो यह कम pressure के वर ऐसे घुम जाती ही तदकार ठीक है तो होता का है swing कराया उन्होंने ball सीधे जा रही है लेकिन bats मैंने को नहीं मालूँ एकदम से swing होके ऐसे turn हो गई हो तो वो magnus effect है वो क्यों गुमा देते है rest ball को कुछ नहीं करते है ball को तो science करती है जो nature करता है ठीक है इसको magnus effect कहा जाता है ठीक है अग्या जैसे का आग्या flow of blood flow and heart attack heart attack आरे वो ball बनाना है किवला आपको थोड़ा सा ball किताब में अच्छी बनी भी है वो 3D ball बनाई है उन्होंने ऐसे कुछ बनाया है ऐसे ball बनाई है ऐसे बनाई है ऐसे बनाई है और ऐसे जाके ऐसे गुमा दी है थोड़ा सा standard ball बनाई है हम तो इस सस्ति वाली ball बनाए है दो रुपय वाली अब देखे हार्टेक का जो concept होता है उसमें भी ऐसा ने बनावली साहब ने रूल दिया इसलिए हार्टेक होने लगा हार्ट में क्या होता है जब हम कभी बहुत excited होते है बहुत ज़्यादा work करना पड़ता है या बिल्कुल हार्ट की pumping तेज हो जाती है तो मालिया हार्ट से बहुत तेजी से blood निकला तो बहुत तेजी से blood निकला तो वहाँ velocity of flow ज़्यादा है तो वहाँ पर pressure कम हो गया और दोनों तरफ pressure ज़्यादा है तो अब ज़्यादा pressure क्या करेगा वह उसको क्या कहते है आर्टरीズ कहते है ने अंदर जाने वाली को आर्टरी parece है बहुत कहते है मैं आर्टरीश चीज़ बात कर रहा था अब बाहर के ओर flow हुआ तो एकदम से वो arteries क्या हो गई चुकि वहाँ velocity of flow ज्यादा थी pressure कम था तो एकदम से वो चिपक गई अब चिपकने से क्या होता है कि heart का जो velocity of flow जो blood वो कम हो गया अब heart तो बड़ी खुसी में धका मारा blood को लेकिन blood बाहर नहीं जा पा रहा है क्योंकि artery चिपक गई एक दन से ठीक है तो उसी में heart की functioning क्रबर हो जाती है और heart tech हो जाता है जैसा कि किताब में लिखा हुआ है अगरे doctor ज्यादा बेटर जानते है ठीक है तो यह आपके कुछ concept है कुछ उसी प्रकार का अगए deep water runs calm जो गहरा पानी होता है चुकि वहाँ velocity of flow जो वहाँ pressure मैं जो डीव वाटर है मालिया गहराई पे आप जाए तो गहरे पानी होने इसका होता कि उपर से pressure बढ़ जाता है तो जब pressure नीचे जादा है तो velocity of flow अपने आप कम हो जाएगी ठीक है अब लिखिए velocity of efflux हाँ viscous force वहाँ पर होगा वह अभी बताया जाएगा लेकिन अब बर्णोली थोर्म के आधार पर उसको explain करने की बात कीई है कि how you explain on the basis अब बर्णोली थोर्म अब लिखिए velocity of efflux of the liquid velocity of efflux of the liquid लिखिए velocity of efflux क्या होता है लिखिए velocity of efflux efflux of the liquid देखो द्यान से अगर आप किसी टंकी में वाटर फ्लो कर लें वाटर ले ले और उस टंकी में कहीं छेद करें जैसे छेद करेंगे वहाँ से वाटर निकला शुरू हो जाएगा तो जिस velocity से वाटर निकलेगा that velocity is known as velocity of efflux उसी को velocity of efflux कहते है ठीक है जरा समझेगा हमने ये टंकी ली और इस टंकी में माल लिया कि उपर तक लिक्विट भरा मैं लिक्विट की बात कर रहा हूँ ये लिक्विट भरा हुआ है और हमने माना ये लिक्विट कैपिटल एच हाइट तक भरा हुआ है अब देखिए जरा विलास्टी इसका जो लिक्विट का अपर पोर्शन है जा टॉप देखिए टॉप पे प्रेसर कौन सा काम कर रहा है एट्मॉस्फरी प्रेसर और टॉप पे विलास्टी कितनी है जिरो ठीक है अब हमने क्या किया इसमें एक छेत कर दिया हमने माल या से यहां वीवन जीरो था यहां वीवन जीरो था प्रेसर पीवन था यह पी था एट्मॉस्फरी प्रेसर जैसे वाटर बाहर निकला बाहर जैसे बाहर निकला भाई साब मैं आया तो प्रेसर कौन सा लगेगा उसके उपर यहां भी प्रेसर पी लगेगा तो हम यहां पर और यहां पर लगा दे बर्नौली स्थोरम तो बाइब बर्नौली स्थोरम अगर मैं फ़रे लेंगवे लिखेंगे कहां पर छेट किया आपने बाइब बर्नौली स्थोरम क्या होता पीवन पीवन बोले तो यहाँ पर प्रिसर पी है प्लस जलास्टी यहाँ पर जीरो है प्लस अब यह माल लेता हूँ कि यह जो टंकी रखी हो ग्राउंड पर रखी वी है तो आपका वाटर कितने हाइट तक भुरा हुआ है प्लस रोजी क्युक्वान एकथी ग्राउंड से लेना है इस इकल टू यहाँ पर आगे यहाँ जैसे लिकविट बहार निकला था प्रिसर कितना लग रहा था प्य और फिरास्टी है रोजी ही होइब रोजी हाइट माइनस है ग्राउंड से लेनी है यह वाली हाइट लेनी है मैंने capital H मान रखने भी दिक्कत होगी आपको तो उपर से water को flow करना है वो हमें defusion बनानी है उपर से हाइट से बनानी है इसलिए हम नहीं बना रहे तो देखे P और P तो cancel हो गया तो यह आ गया rho g h is equal to half rho v square plus rho g h minus rho g small h rho g h भी कड़ गया इसको इदर ले आओ तो half rho v square is equal to rho g small h यहाँ v की value क्या निकलेगी under root 2 g h निकलेगी पहले इसको लिखे फिर हम बात करते हैं साउधान अगर कोई body यहाँ पर मा लेते हैं यह रखी वी है एक h देखो इदर पर समझा लिजेगा h height पर रखी वी है यहाँ पर initial velocity body की क्या है 0 अगर उसको h height से नीचे गिरा दिया जाए यहाँ velocity कितनी regen करेगी हो root 2 g h नहीं होती है यह तो होता है V square plus 2 g h यानि कि यहाँ से अगर liquid को freely गिराए जाता तो उसको velocity कितनी regen करता हो कितनी velocity उसको मिलती root 2 g h तो आप कहेंगे velocity of efflux वही velocity होती है जो body free surface से h height तक गिरने में acquire करती है कह सकते हैं तो आप लिख लिजेगा लिख लिजेगा the velocity of efflux the velocity of efflux of liquid of a liquid from an orifice एक word यूज क्या गया है orifice फिर बताना है क्या होता है orifice from an orifice is equal to that velocity is equal to that velocity is equal to that velocity which the liquid acquires which the liquid acquires in falling freely in falling freely from the surface of the liquid up to the orifice from the surface of the liquid up to the orifice देखो औरिफाइस होता क्या है अच्छा इसके बारे में सबसे पहले टॉरिसली साम ने बताया था तो दिस इस नोड़ा इस टॉरिसली थोरम टॉरिसली थोरम टॉरिसली थोरम ये टॉरिसली ने बताया था इसलिए उनकी थोरम के नाम से जाना जाता ठीक है अच्छा इसलिए टॉरिसली थोरम